हेलो एवरीवन, हाय। तो आज हम बात करने वाले हैं एक, है ना, एक और क्वेरी पे जो बहुत ज्यादा पूछी जाती है कि सर एक दिन में कितने क्वेश्चन सॉल्व करें ना, how many numericals to solve in a day, है ना, हर रोज कितने क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए, फिजिक्स में कितने करें या फिर केमिस्ट्री में कितने करें, बायो में कितने करें या टोटल कितने करें, सर दिन में कितने घंटे पढ़ना चाहिए, है ना। तो, तो भाई ठीक है, इस पर डिटेल वीडियो बना रहा हूं। तो मतलब पहले तो इस क्वेश्चन से तुम एक्चुअल में क्या पूछना चाहते हो और तुम्हारे पीछे का कंफ्यूजन क्या है वो मैं समझ गया, है ना। And you do not actually want the literal answer of this question, है ना। तो उसमें अपन डिस्कशन करने वाले हैं ताकि तुम्हें क्लैरिटी हो जाए कि यार तुम्हें अपनी पढ़ाई के लिए क्या करना है, कितने घंटे पढ़ना है, कितने क्वेश्चन करने चाहिए ना, और किस टाइम पे ना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा सब्जेक्टिव है सबसे पहले तो, है ना, क्योंकि इलेवंथ के बच्चे के लिए अलग होगा आंसर, ट्वेल्थ के लिए अलग होगा, ड्रॉपर के लिए अलग होगा, और तुम किस किस, किस सिचुएशन में अभी, तुम्हारी कितनी प्रिपरेशन हो चुकी है, कितना समय तुम्हारे पास बचा है, सब्जेक्ट टू सब्जेक्ट डिपेंड करेगा भाई, है ना, तीनों सब्जेक्ट इक्वल नहीं है। या फिर बात करें कि आ, चैप्टर है ना, अगर एक पर्टिकुलर टॉपिक की भी बात कर ले, जैसे फिजिक्स है ना, फिजिक्स ही है तो चैप्टर भाई कौन सा चैप्टर करने वाले हैं अपन, है ना, मतलब रोटेशनल की बात कर रहे हैं, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन की बात कर रहे हैं, यूनिट्स एंड डायमेंशन की बात कर रहे हैं ना, तो रोटेशनल के तीस क्वेश्चन और यूनिट्स एंड डायमेंशन के तीस क्वेश्चन बराबर नहीं है ना। अगर तुम कह रहे हो कि how, how many number of questions to solve in a day, है ना, और सिमिलरली किस जगह से करो, व्हाट इज योर सोर्स, तुम एक लोकल कोई भी किताब से कर रहे हो, JEE मेन लेवल के कर रहे हो, या फिर तुम jee advanced लेवल के कर रहे हो, ओलंपियाड लेवल के कर रहे हो, रोडो के कर रहे हो, hc Verma के कर रहे हो, है ना, तो समझ रहे हो ना, JEE मेन के तीस क्वेश्चन और रोडो के तीस क्वेश्चन फिर बराबर नहीं है। तो it is a very subjective question, but ठीक है, मैं तुम्हारा क्वेश्चन समझ गया हूं, तुम जो पूछना चाहते हो, तो तुम्हारे लिए क्या करना है, तुम्हें क्या करना है वो मैं तुम्हें बताऊंगा ना। So this session is for all the JEE and NEET aspirant जिनको डाउट है कि कितने क्वेश्चन है, कितनी देर हम पढ़ाई करें, ठीक है। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं बता देता हूं ना, सबसे पहले तो यार अगर जो लोग यहाँ पे नए हैं बिल्कुल, है ना, मुझे जानते या नहीं जानते जो भी है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना physicsaholics है ना, तो इस पे बहुत सारा I T JEE NEET से रिलेटेड मटेरियल है जो तुम खुद से चेकआउट कर सकते हो ना, मतलब देख सकते हो ना, प्लेलिस्ट वगैरह बनी हुई है। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट है telegram है ना, क्योंकि जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं, जितनी भी है ना, जो भी कुछ नया हो रहा था ना, सारे के सारे अपडेट्स तुम्हें यहाँ पे ही मिलते हैं ना। NEET के बच्चों का है NEET underscore physics, I I T JEE के बच्चों का है I I T JEE underscore physics. इन सारी चीजों की लिंक्स तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो तुम्हें क्लिक करना है, तुम पहुंच जाओगे ना। तो जैसे मेरे कौन से नए बैचेस आ रहे हैं unacademy पर, या फिर कोई फ्री सीरीज आ रही है, या फिर कोई आस्क मी एनीथिंग सेशन, जैसे हर मंथ में around twenty ask me anything session लेते हैं जो कंप्लीटली फ्री होते हैं, उसमें कोई भी आ सकता है ना, कुछ यूट्यूब पे होते हैं, कुछ unacademy पे होते हैं, कई अलग अलग जगह होते हैं ना, तो उसमें आके तुम डायरेक्टली मुझसे लाइव इंटरेक्ट करके अपनी क्वेरीज क्लैरिफाई कर सकते हो ना। तो उन सबकी लिंक्स वगैरह सब कुछ telegram पे शेयर होता है ना, तो रिस्पेक्टिव telegram को ज्वाइन कर लेना। अगर तुम telegram पे हो तो फिर तुम सारी चीजों से कनेक्टेड रहोगे ना। बाकी physicsaholics की वेबसाइट है, बहुत शानदार है ना, तो इस पे पूरा जो kota का मटेरियल है ना, NEET की, I I T JEE की, डीपीपीज, मॉड्यूल्स, एक्सरसाइजेस, सबके proper written solution, video solution, सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा। It is completely ad free and और जो सारे के सारे सॉल्यूशन है kota की टॉप फैकल्टीज बना रहे हैं ना, तो ये पूरा हाई क्वालिटी कंटेंट है। And again there will be no ads and it is completely free है ना। और जो बच्चे unacademy पे आना चाहते हैं, मेरी unacademy प्रोफाइल की लिंक भी तुम्हें मिल जाएगी, उस पर क्लिक करके मुझे unacademy फॉलो कर सकते हो। जिन बच्चों ने डिसाइड कर लिया है कि उन्हें कंप्लीटली फिजिक्स मुझसे ही पढ़ना है, है ना, याद रखना मेरे unacademy पे बहुत सारे बैचेस हैं, कुछ बैचेस कंप्लीटली JEE के लिए, कुछ बैचेस NEET के लिए ना, दोनों स्टूडेंट्स के लिए हैं, और बहुत सारे नए बैचेस आते रहते हैं। जैसे 2022 एस्पायरेंट के लिए New Batches आने वाले हैं, उसके बारे में भी तुम्हें telegram पे पता चल जाएगा या फिर unacademy की free live classes में पता चल जाएगा ना। तो जो बच्चे unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, मुझसे पढ़ना चाहते हैं, वो लोग फिजिक्स लाइव कोड यूज करके unacademy ज्वाइन कर सकते हैं। This is my referral code, इससे तुम्हें unacademy पे 10% ऑफ भी मिल जाएगा ना, और तुम मेरे गाइडेंस में आ जाओगे ना। ये मेरी पर्सनल telegram आईडी है, तुम मुझे इस पर मैसेज कर सकते हो ना, पीजे सर unacademy ना, इस पर मुझे मैसेज कर देना कि प्रतीक सर हमने फिजिक्स लाइव कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन लिया है, या फिर सब्सक्रिप्शन लेने से पहले तुम्हारी जो भी क्वेरी है मुझे मैसेज कर देना। सब्सक्रिप्शन तभी लेना जब तुम 100% श्योर हो। अगर मन में कोई भी डाउट है तो मुझे मैसेज कर देना, इनकी भी लिंक्स और डिस्क्रिप्शन में मतलब तुम्हें मिल जाएगी, वो चेक कर लेना, ठीक है। और प्राइसेस वगैरह तुमको पता ही है, ठीक है यार। तो स्टार्ट करते हैं। तो भाई कितने क्वेश्चन करें एक दिन में ना, तो मैंने एक हमेशा मैं एक चेकलिस्ट तैयार कर देता हूँ, तो इस, इस सेशन के बाद भी जब तुम इसको देखोगे तो तुम्हें सारी चीजें याद आ जाएंगी। तो सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, मैं स्माइल कर देता हूँ, लो मैं हट गया साइड में, लो स्क्रीनशॉट लो, ले लिया, चलो अच्छी बात है ना। तो ठीक है बता दो ना। देखो सबसे पहले तो एक चीज समझो ना, जैसे कि मैंने कहा ना, इस क्वेश्चन के लिटरल आंसर पे मत जाओ, उस, उससे ना तो तुम्हारा कुछ फायदा होने वाला है और ना ही वो जरूरी होता है ना। देखो एक सीरियस एस्पायरेंट बताए ना जो होता है, मतलब उसको सच बताए तो इस तरह के डाउट ही नहीं आते, जिसकी प्रिपरेशन बहुत सही चल रही होती है उसे इस तरह के डाउट नहीं आते। मतलब ये क्वेश्चन ही एक तरह से अपने आप में ना बहुत ही ज्यादा फर्जी क्वेश्चन है कि कितने क्वेश्चन सर दिन में सॉल्व करें, सर दिन में कितनी सांसें लेनी चाहिए, सर कितनी रोटियां खानी चाहिए, अरे ये सब काम गिन के नहीं करा जाता, जरूरत के हिसाब से करा जाता है ना। मतलब कितनी जरूरत है, कितने घंटे पढ़ना, जरूरत के हिसाब से किया जाता है ना। तो ठीक है चलो बात करते हैं ना। और सिर्फ क्वांटिटी पे भी फोकस क्यों कर रहे हो यार कि मैंने 100 क्वेश्चन करे 200 करे, क्वालिटी पे भी तो फोकस करो कि किस क्वालिटी के क्वेश्चन करे और तुमने कितनी क्वालिटी से करे क्वेश्चन। क्वेश्चन बस देखा फॉर्मूला लगा के आगे बढ़ गए कि उसके बाद तुम ठहरे, तुमने सोचा कि इस क्वेश्चन से क्या सीखने को मिला, इस क्वेश्चन में कुछ काम का था नहीं था, कैसा था, है ना। तो किस तरीके से सॉल्व करा वो ज्यादा मैटर करता है ना, rather than number of question उतने ज्यादा मैटर नहीं करता, मैं बता देता हूं ना। ये तुम्हारा गलत हो, किस टाइम पे मैटर करता है वो उसका भी समय होता है, पता है उसका भी समय होता है, कब तुम्हें क्वेश्चन जल्दी सॉल्व करने होते हैं, कब आराम से सॉल्व करने होते हैं ना, कब ज्यादा करने होते हैं, कब कम करने होते हैं, हर चीज का समय होता है। और पता है वो खुद से तुम्हें पता करना कब आएगा कब नहीं आएगा, उसके सबसे आसान तरीका होता है यार, सबसे आसान तरीका होता है एक अच्छी कोचिंग ज्वाइन करके सही टीचर्स के गाइडेंस में प्रिपरेशन करो। बिलीव मी, इससे ज्यादा कोई आसान तरीका नहीं है ना, इससे ज्यादा कोई आसान तरीका नहीं है भाई। अगर तुम एक अच्छी कोचिंग में सही टीचर्स के गाइडेंस में हो तो सीधा उनको फॉलो करो, वो तुमको बताएंगे कि आज के तुम्हें दिन तुम्हें कितने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, आज तुम्हें 20 क्वेश्चन करने हैं, 50 करने हैं, 100 करने हैं, 1000 करने हैं, जो भी वो तुम्हें बताएंगे ना कहां से सॉल्व करने हैं, किस जगह से, हर चीज बताएंगे ना। और सबसे पहले देखो सबसे आइडियल चीज होती है, <coughs> अगर तुम अच्छी कोचिंग में पढ़ रहे हो ना, चाहे तुम मुझसे पढ़ रहे हो या फिर कहीं भी और पढ़ रहे हो, kota में पढ़ रहे हो, दिल्ली में पढ़ रहे हो, जहां भी पढ़ रहे हो, तो उनके जो मॉड्यूल्स होते हैं, उनका जो मटेरियल होता है वो पूरा उसी हिसाब से डिजाइन होता है ना। हर चैप्टर में बराबर क्वेश्चन थोड़ी ना करने होते हैं ना, हर दिन बराबर नंबर ऑफ क्वेश्चन करने होते हैं ना, हर चैप्टर में करने होते हैं। मैंने कहा ना यहाँ पे बहुत सारे वेरिएबल्स हैं, इसलिए मैंने कहा था ये क्वेश्चन ही अपने आप में फर्जी है यार। और ये क्वेश्चन अगर दिमाग में आ रहा है ना तो मतलब अभी तुम्हारी प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं हुई, अभी तुम्हें नहीं समझ में आया कि चीजें कैसे करनी है ना।
तो यार जो कोचिंग के मटेरियल्स होते हैं वो उसी हिसाब से डिजाइन होते हैं ना। जैसे कोई भी चैप्टर हमने पढ़ा, मान लो आज हमने न्यूटन लॉज ऑफ मोशन पढ़ा, इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा, तो हर रोज जो क्लास होती है उसके बाद तुम्हें डीपीपीज मिलती है ना, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम, तो बस तुम्हें उतने ही क्वेश्चन करने हैं, बस उतने क्वेश्चन तुम्हें करने हैं। अब उसको कितनी देर में सॉल्व करोगे तुम्हारे ऊपर है, वो तुम्हें खत्म करना है। आज का होमवर्क आज होना चाहिए, अब चाहे तू वो आधे घंटे में खत्म कर ले, चाहे तू पांच घंटे में कर, पर आज का होमवर्क आज खत्म होना चाहिए। That is important rather than कितने घंटे पढ़ना है, कितने Numerical करना है, वो नहीं, आज का होमवर्क आज खत्म होना चाहिए। बैकलॉग नहीं होने देना हमको, बैकलॉग हमको नहीं होने देना। कई लोग भाई पूरा होमवर्क पांच छह घंटे में कर लेते, कई लोगों को आठ दस घंटे लगते हैं, जितना भी समय लगे डज नॉट मैटर, तुम्हें बैकलॉग नहीं होने देना, तुम्हें आज का होमवर्क आज खत्म करना है। और अगर तुम हर रोज का होमवर्क हर रोज खत्म कर रहे हो, प्रॉपर नोट्स रिवाइज कर रहे हो, तो तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, वो कोई नहीं रोक सकता, है ना। तो ये चीज समझो, उसी हिसाब से तुम्हारा मटेरियल डिजाइन होता है। जैसे रेगुलर डीपीपीज मिलती है, फिर मॉड्यूल होते हैं, मॉड्यूल में एक्सरसाइजेस में क्वेश्चन होते हैं। तुम देखो कि किसी भी दो चैप्टर की एक्सरसाइज में सेम नंबर ऑफ क्वेश्चन नहीं होते भाई, क्योंकि हर एक चैप्टर अलग अलग है ना, हर एक चैप्टर में अलग अलग चैप्टर के अकॉर्डिंगली नीड होती है ना। तो वो चीज तुम्हें डिसाइड नहीं करनी कि मैं रोटेशन में इतने करूं या एसएचएम में इतने करूं या एनएलएम में इतने करूं या इलेक्ट्रोस्टैटिक में इतने करूं, वो वो डिसाइड करके रखे हुए टीचर्स ने। तो इसलिए फॉलो करो, एक अच्छी कोचिंग का मटेरियल फॉलो करो, टीचर्स को फॉलो करो, है ना, ठीक है। और जो लोग भाई नहीं कर पा रहे हैं, जो लोग हैं मान लो मुझसे भी unacademy पे नहीं पढ़ रहे हैं या किसी कोचिंग में नहीं है, किसी भी टीचर में नहीं है, प्योरली सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं, तो ठीक है यार, physicsaholics की वेबसाइट पे जा सकते हो। मैं फिर से बता देता हूँ, इस पर हमने पूरा कंटेंट डाल रखा है ना, तो पूरी डीपीपी डली हुई है, एक एक क्वेश्चन का रिटर्न एंड सॉल्यूशन है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट है ना, क्योंकि हम क्वालिटी का बहुत ज्यादा ध्यान रखते हैं। NEET की अलग डीपीपी है, JEE वालों की अलग डीपीपी है ना, सारे सॉल्यूशन kota फैकल्टीज ने बना रखे हैं तुम्हारे लिए ना, तो सब कुछ बहुत हाई क्वालिटी कंटेंट है, मॉड्यूल से सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा ना, वो तुम चेक कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। उसके अलावा देखो अगली चीज है ना, अगली चीज है ना, पहले तो हर चैप्टर के स्टार्टिंग में है ना, हर चैप्टर के स्टार्टिंग में पहले तो कितने क्वेश्चन करने हैं वो मैटर नहीं करता। कोई भी नया चैप्टर अगर स्टार्ट होता है, याद रखना, अगर कोई भी नया चैप्टर तुम्हारा स्टार्ट हो रहा है तो रादर देन उसमें कितने ज्यादा क्वेश्चन करने के, मुझे हर चैप्टर में पांच सौ क्वेश्चन करने, तीन सौ क्वेश्चन करनी, बहुत गलत स्ट्रेटजी होती है। सौ करो, डेढ़ सौ करो, पर ढंग से करो यार। स्पेशली स्टार्टिंग के जो पचास से सौ क्वेश्चन तुम सॉल्व कर रहे हो ना, उन क्वेश्चन को आराम से करना चाहिए, थोड़ा ज्यादा जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। और क्वेश्चन करने का एनालाइज करना चाहिए यार कि इस क्वेश्चन को करने से मैंने क्या सीखा, क्योंकि अगर तुम अच्छी जगह से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, जैसे मेरे डीपीपीस कर रहे हो, मॉड्यूल्स कर रहे हो, hc verma कर रहे हो, अच्छे सोर्सेज से तुम क्वेश्चन कर रहे हो ना, तो तुम्हें रियलाइज होता है हर एक क्वेश्चन करने का, तो यार इससे मुझे कुछ सीखने को मिला, इस क्वेश्चन ने मेरा वो मिसकॉन्सेप्शन सही कर दिया, मैं इस कॉन्सेप्ट को गलत समझाता, इसने मुझे वो क्लियर कर दिया। क्वेश्चन एक पर्पज से बनाए जाते हैं, है ना। तो स्टार्टिंग में तुम्हें ये करने की जरूरत है ना, और फिर तुम जैसे जैसे करते जाते हो तुम्हारी स्पीड बढ़ती जाती है, स्पीड बढ़ती जाती है। एक जनरली जो ऑर्डर होता है क्वेश्चन करने का, सबसे पहले तो तुम्हें नोट्स करने होते हैं टीचर्स के, है ना, उसके बाद डीपीपीस करनी होती है। हर रोज तुम्हें डेली डीपीपीस मिलती है ना। जैसे अभी जो चैप्टर चल रहा है उस चैप्टर की तुम डीपीपी करोगे ना, चैप्टर खत्म होने के बाद तुम मॉड्यूल स्टार्ट करते हो तो जनरली फिफ्टी सिक्सटी परसेंट चैप्टर खत्म होने के बाद तुम मॉड्यूल स्टार्ट कर सकते हो, एक्सरसाइज वन टू थ्री, या फिर तुम कोई बुक सॉल्व कर रहे हो तो उसे कर सकते हो ना। जैसे कुछ लोग सिर्फ मॉड्यूल्स करते हैं, कुछ लोग सिर्फ hc verma करते हैं, कुछ लोग दोनों करते हैं, तो इट डिपेंड्स ऑन यू है ना, तुम कहाँ पढ़ रहे हो, कैसे पढ़ रहे हो, तुम्हारे टीचर्स क्या रिकमेंड कर रहे हैं ना।
ठीक है, तो ये कर सकते हो ना। और एक चीज ध्यान रखना, जब आ, हमेशा डीपीपी जैसे जो करंट टॉपिक चल रहा है उसकी डीपीपी साथ में करी जाती है, ठीक है, और एक्सरसाइज पूरी खत्म होने तक अगला चैप्टर चालू हो चुका होता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, this is how it is, है ना। जैसे अगर एनएलएम, जैसे मान लो अभी लेट्स से वर्क पावर एनर्जी चल रहा है, तो तुम इसकी डीपीपी कर रहे होगे, पर तुम जो एक्सरसाइज अभी खत्म कर रहे होगे ना वो पिछले पिछले चैप्टर की कर रहे होगे, है ना, क्योंकि एक्सरसाइज तुम चैप्टर खत्म होने के जो भी करंट चैप्टर टॉपिक चलते हैं उसके 50-60% खत्म होने के बाद तुम करना चालू कर पाते हो ना। एक्सरसाइज में मिक्स्ड क्वेश्चन होते हैं, मॉड्यूल्स में शीट्स में जो होती हैं, जो मॉड्यूल होते हैं, शीट होते हैं, एक्सरसाइजेस होते हैं, उसमें मिक्स्ड क्वेश्चन होते हैं, है ना, तो उसको करने में समय लगता है। तो ये मत सोचना कि वर्क पावर एनर्जी खत्म हो गया तो उसके साथ ही मेरा वो एक्सरसाइज खत्म हो जानी चाहिए, नहीं, वो अगले चैप्टर तक चलती रहेगी, अगले चैप्टर की डीपीपी चालू हो जाएगी और पुराने चैप्टर की तुम्हारी एक्सरसाइजेस मॉड्यूल्स चल रहे होंगे ना, तो इसमें इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, ठीक है। साथ में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करने होते हैं, तो इतना है तुम्हें इतना मटेरियल खत्म करना है, तो तुम्हें ये नहीं सोचना कि एक दिन में कितने क्वेश्चन है, तुम्हारा टारगेट खत्म करना, और अब दूसरे से कंपेयर नहीं करना। हो सकता है तुम्हारा कोई दोस्त हो भाई जिसने ये जो इतना पूरा भाई डीपीपी एक्सरसाइज वगैरह सब खत्म कर लेता हो, कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो DPP exercise previous year question SC Verma सब खत्म कर लेते होंगे, कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो सिर्फ डीपीपी और एक्सरसाइज बंद कर पा रहे हैं, एंड दैट इज फाइन। हर एक का लेवल अलग अलग है ना, हर एक का लेवल अलग अलग है, पर हाँ तुम्हें दूसरे से कंपेयर नहीं करना, पर तुम्हें अपनी हमेशा बाउंड्री पुश करने की कोशिश करते जाना है ना। तुम अगर इतना कर पा रहे हो, लेट से अभी तुम डीपीपी और एक्सरसाइज बंद कर पा रहे हो, तो थोड़ा सा पुश करो यार कि मैं एक्सरसाइज टू के कम से कम आधे क्वेश्चन करना तो चालू कर दूं। पुश करने की गुंजाइश हमेशा होती है, तुम हमेशा अपने आप को बेटर बना सकते हो ना। और देखो कि तुम सॉल्व नहीं कर पा रहे, इसका रीजन क्या है, कहां कहीं तुम समय तो बर्बाद नहीं कर रहे, कहीं तुम कहने के लिए तो सिर्फ पांच घंटे पढ़ने नहीं बैठते, पर आधे टाइम तुम कुछ सोचते रहते हो या समय बर्बाद कर देते हो या दोस्तों से बात करने लगते हो, इंस्टाग्राम चलाने लगते हो ना, तो उन चीजों को कट करो यार। रादर देन ये सोचना कि कितने क्वेश्चन करने, तुम अपना टाइम पूरा यूटिलाइज करो। तुम्हारा टारगेट है सब कुछ खत्म करना, सब कुछ खत्म करना जरूरी नहीं है कि तुम हर चैप्टर में सब कुछ खत्म कर पाओ, पर अपना समय बर्बाद मत करो, तुम अपना हंड्रेड परसेंट दो यार, और फिर जितना खत्म होता है दैट इज फाइन, है ना। So this is what you need to do, है ना। और फिर जब तुम इतना सब करोगे ना, उसके बाद क्वेश्चन बैंक्स मिलते हैं, जब जैसे हम रिवीजन करते हैं ना सिलेबस खत्म होने के बाद क्वेश्चन बैंक्स मिलते हैं तुम्हें बहुत सारे, जीएमपी मिलता है या फिर रैंक बूस्टर मटेरियल मिलता है, हर जगह अलग अलग चीजें मिलती है ना, तो उसको सॉल्व करो, बहुत सारे मॉक टेस्ट दो, उसके बाद तुम टाइम कंस्ट्रेंट लगा के मॉक टेस्ट दे सकते हो ना। स्टार्टिंग में तुम ज्यादा क्वेश्चन नहीं कर पाओगे किसी भी चैप्टर के सॉल्व, है ना, स्टार्टिंग में तुम ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे किसी चैप्टर के, पर जब तुम एक्सपर्ट बन जाते हो ना, जब पहला रिवीजन आता है तो तुम्हें डिसेंट नॉलेज होती है, अब तुम टाइम कंस्ट्रेंट लेके क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हो कि यार पहले मैं इस चैप्टर के <coughs> अब मैं सीधे एक घंटे में तीस क्वेश्चन करूंगा, तो फिर उनको इस तरह से सॉल्व करना है कि तीस के तीस क्वेश्चन तुम्हें एक साथ सॉल्व करने हैं ना, तीस के तीस क्वेश्चन तुम्हें एक साथ सॉल्व करने, उसके बाद तुम उनका सॉल्यूशन देखोगे कितने सही हुए कितने गलत हुए, जो गलत हुए उनका सॉल्यूशन देख के सही करो, टीचर से डाउट क्लेरिफाई करो, है ना, उसके बाद करना है ना ये सारी चीजें ना। तो ये सारी चीजों का ध्यान रखो, दिस इज हाउ मतलब हाउ यू स्टडी, है ना। फिर उसके बाद बहुत सारे मॉक टेस्ट देते हैं ना, और उनको एनालाइज करो, धीरे धीरे अपने आप स्पीड बढ़ती जाती है, तुम्हारे नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा होते जाते हैं। ये मत सोचना कि जैसे कोई नया चैप्टर चालू हुआ, मान लो इलेक्ट्रोस्टैटिक, तुम सोचो यार मेरे एक घंटे में सिर्फ दस क्वेश्चन हुए तो फिर एग्जाम में मैं एक घंटे में तीस या चालीस या पैंतालीस क्वेश्चन कैसे करूंगा। अबे तब तक तुम्हारी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी, तब तक बहुत ज्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी। अभी का जब कोई चीज नई स्टार्ट हुई है उसके अभी स्टार्टिंग के 10 क्वेश्चन करना और जब उसमें तुम 400-500 क्वेश्चन कर चुके हो उसके बाद 10 क्वेश्चन करना, दो अलग अलग बातें होती है, बहुत जमीन आसमान का फर्क होता है। जब तुम साइकिल स्टार्ट चलाना चालू करते हो तुम पहले दिन से भगाने नहीं लगते हो, पहले तुम गिरते हो, बहुत कुछ दिक्कतें होती हैं, पर धीरे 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 जैसे जैसे प्रैक्टिस करते हो तुम्हारी आदत हो जाती है, फिर तुम भगाने लगते हो स्पीड में, है ना। तो इट्स ए ग्रेजुअल प्रोसेस, तुम ये कभी भी नहीं कर सकते, ऐसा कभी भी नहीं कर सकते और करना भी नहीं चाहिए कि पहले दिन से कोई भी नया टॉपिक चालू हुआ और तुम सोचो कि उसमें मुझे अभी अभी एक घंटे में बैठ के मैं 30 क्वेश्चन करूंगा या 40 करूंगा, नहीं कर पाओगे और करने की कोशिश करोगे तो कुछ भी नहीं सीख पाओगे, अल्टीमेट सिलेक्शन नहीं होगा। I hope this session clarifies everything. इसके अलावा कोई भी क्वेरीज हो तो भाई मुझे कमेंट्स में लिख देना, नहीं तो मेरी बहुत सारी फ्री लाइव क्लासेस होती है unacademy पे, यूट्यूब पे, उन सबकी लिंक्स telegram पे रेगुलर अपडेट की जाती है, तो telegram पे फॉलो कर लेना और मुझे unacademy पे जरूर फॉलो कर लेना, ठीक है। उसके बाद जो भी बच्चे unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, the code is physics life, है ना, और जो भी बच्चे सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं यहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, नए बैच वगैरह जो भी है उसके बारे में जो भी जानना है, तुम्हारी जो भी क्वेरी है ना, तुम्हारी जो भी सिचुएशन है तुम बता सकते हो, ठीक है। बाय गाइस, और अच्छा लगा तो भाई शेयर वगैरह कर देना, वीडियो को लाइक वगैरह कर देना।